विल्कम बैक तो दियर अन्दर वीडियो गाईज मुझे ये पता है कि आपको अपने Facebook अकाउंट का पास्वड चेंज करना है बट दोस्तों क्यों चेंज करना है आप मुझे कमेड में जरूर से बता देना वीडियो को लाइक करके चाम को जरूर से सब्सक्राइब कर लेना मे करने जैसे जब आते हो facebook क्लिक करना है Facebook सर्च करना चाहले एप्लिकेशन को अपडेट कर ले में क्लिक करते हैं दो आपको क्लिक करने प्यास्ट में पासवड चेंज करने या फिर वहाँ पर क्लिक करने के बाद setting वाले option पर क्लिक कर लेना जब आप इतना कर लेते हो देन उसके बाद में यहाँ पर आपको वीक्ट देखने को मिलता है see more in account center जब आप इस पर click करोगे यहाँ पे आपको एक option देखने को मिलेगा password and security जब दोस्तों आप इस पर एक वार click करोगे तो यहाँ पे आपको एक option देखने को मिल जाएगा change password करोगे जैसे जब आप इस change password और option पर click करोगे तो यहाँ पे आप से पूछा जाते हैं कि आप अपने इसी Facebook अकाउंट का password चेंज करना चाहते हो अगर आपने एक email ID या फिर एक नमबर से एक से जादा account बना रखे होंगे Facebook का तो वो total account यह आप आपको देखने को मिल जाएगा आपको जिसका भी password चेंज करना हो आप उस पर एक बार क्लिक कर लेना मेरा यहाँ पे दोस्तो एक ही था यानि कि मैंने एक ही account बना रखे है तो simply वही वाला आ रहा था अब हमें क्या करना है यहाँ पे हमें अपना current email ID current जो हमारा password है वो देना है देन उसके बार में दो बार नया हमारा same password नीचे में टाइप करके यहाँ पे change password वाले option पर क्लिक करना है ठीक है आपको बात समझा गई अगर आपको password नहीं आदे देन उस condition में आपको क्या करना पड़ेगा forward your password जैसे कि मुझे अपना जो अभी वाला password है वो मुझे याद नहीं है ठीक है तब हमें क्या करना पड़ेगा आप एकको forward जैसे जब आप करोगे तो यहाँ पे आपने अपने mobile number या फिर email id से अपना facebook account बनाया होगा या बाद में link किया होगा registered किया होगा जैसे भी होगा तो वहां पे एक code जाएगा जैसे कि यहाँ पर आपको देखने को मिल जाता है मेरा यह जो last 24 वाला number है इस पर WhatsApp पे code आएगा simply हम इस पर click करके जैन उसके बाद में continue वाले पर type करना है continue पर click करना है और दोस्तों यहीं पर नया password जो है वो बनाने का option दे दिया चाता है जैसे कि यहाँ पर भी आपको देखने को मिल जागा मैं simply यहाँ पर type करते तो india at the rate 12345 ठीके और यहाँ पर simply हम next option पर click कर देते जैसे दोस्ते जब हम next option पर click करते हैं तो हमारा नया password जो है वो बनकर ready हो चुका है I hope साबको समझ में आ गया होगा यार वीडियो का like करके चनल को जरूर सब्सक्राइब कर देना अगर काम हो गया होगा तो